पन्ना अलाग रुपे हर बैंक अकाउंट में और भाईयों और मैंनों शप्पनिश की जाती है मुझे प्रधानमंत्री मत बनाना मुझे देश का चौकिदार बनाना हर बाशन में एक के बाद एक एक के बाद एक एक के बाद एक ये चार चीज़े प्रधानमंत्री कहते थे अब राजिस्तान में चुनाव हो रहा है मद्यप्रधेश में उनके बाशन दुनिये उनके बाशन दुनिये ना रोज़गार की बात करते है ना किसान की बात करते है न पंद्रह लाग बोल जाओ और चोकीदारी के बारे में मैं आपको समझाता हूँ थोड़े पांच-दस मिन में आपको बोलने को कुछ नहीं पचा अब आते हैं आते हैं जो पुराने वाहिदे जो उनके बारे में बोल नहीं सकते हैं दो तीन चीज़े कह जाते हैं मेरी बुराई कर देंगे सचिन पाइलर्ट अशोगे लोड कॉंवरिस की बुराई कर देंगे और चले जाएंगे इसका कारण है क्यόकि organiseे उनके सामने जो जंता एंगे उस जंता का प्रदान मंत्री पे भरोसा ही नहीं और जब प्रदान मंत्री बोलते हैं जंता देखती है चाएं ये तो जुड़े जंता बोलेगा और फिर उनमें गुस्सा आता है कि हो गया रहा है और फिर उन्टी सी रिवाद करते हैं आप हमारे भाशन सुरो सचीन पाइलट अभी बोल रहे थे अश्रो के लोड बोल रहे थे प्रधान मंत्री जी वसुंदरा जी तमीज से बहुत हैं हम लोग देश के प्रधान मंत्री हैं जन्ता ने उनको चुना रहे तो हम बत्तमीजी से उनके बारे में नहीं बोलेंगे जाए वो कुछ भी करें और आप कॉंग्रेस पार्टी के सब नेता हों देख लो तमीज से बात करते हैं प्याज से लड़ते हैं और हराते हैं एक तरफ वो नफरत फिलाते हैं क्रोध फिलाते हैं उल्टी सीदी बाते बोलते हैं और हम दुसरी तरफ से प्यार की बात करते हैं लोगों को जोड़ने भी राप करते हैं हिंदुस्तान की प्रविदिक भी अप्राइब अब एक और सचाई सुनिए साड़े चार साल में दरेश्र मोधी जी ने पंदरा लोगों का साड़े तीन लाग पचास अजार करोड रुपे कर्जमाब किया थैं ये इंदुस्तान के सबसे अमीर अरव पती हैं इन सब ने लाखों करोड रुपे हिंदुस्तान के बैंक का ले रखा है और वापिस नहीं देना चाहते हैं इन मेंसे आपने नाम सुने होंगे अनिलंबानी मेहुल चौकसी निरभ मोधी ये सब नाम आपने सुने होंगे ऐसे लोग हैं जिनोंने करोड लाखों करोड रुपे आपका पैसा बैंक से लिया है और वापिस नहीं देते हैं बाई और बैनों बारा लाख करोड रुपे इन लोगों ने हिंदुस्तान के पबलिक सेक्टर बैंक से ले रखका है वापिस नहीं देते हैं बारा लाख करोड रुपे का साड़े टीन लाख करोड नरेंद्र मोधी जी ने स्वाहम माव किया है और आस्ते आस्ते बारा लाख करोड कर्जा माव करने का प्लैन है अब मेरा सिर्फ एक सवाल है और ये सवाल मैंने जाके नरेंद्र मोधी जी से उनके आफिस में पूछा कॉंग्रेस के कारेकरता कहेंगी राहूल गान्दी नरेंद्र मोधी जी के आफिस में कैसे पहुंच गया बताता हूँ एक बार गया हूँ और किसान के कर्जा माफी के ले गया और मैंने प्रधान मंत्री को साफ बोला मैंने प्रधान मंत्री को ये शब बोले देखिए मोधी जी आपने लाखों करोर रुपया उनका मात किया है पंद्रा लोग है हिंदुस्तान में किसान आता मंत्या कर रहा है बोनस ले लिया आपने सही धाम का वाइदा किया था नहीं देते हो MSP नहीं बढ़ाते हो हिंदुस्तान में करोरों किसान है अगर आप उन पंद्रा लोगों का कर्जा माग कर सकते हो तो आपको हिंदुस्तान के करोरों किसानों का कर्जा माग करना पड़ेगा बाईये और मैंनो कोई जवाब नहीं दिया मेरा चुप हो गए गूर के मुझे ऐसे देखा गूर के देखा ऐसे ये कौन आगया मेरे आफिस में हिंदुस्तान के प्रधान मंत्री को नरेंद्र मोदी को इसने सुझाग कैसे दे दिया आफिस में आकर किसान की बात कैसे कर दी गूर कैसे मुझे देखा मैंने नमस्ते की मैं चला गया अब मैं प्रधान मंत्री का राजिस्तान में जवाब देना चाहता हूँ सिर्फ मैं नहीं कॉंग्रेस पार्टी सचिन पाइलट अशो के लोड यह जो हमारे नेता सब बैठे है जवाब कैसे देंगे मैं आपको बताता हूँ कॉंग्रेस पार्टी हाँ पर चुनाओ जीतने जा लिए राजिस्तान के किसानों चुनाओ के बाद आप दस तक इनना दस दिन एक, दो, तीन, चार, पांच, जे, साथ, आट, नो, दस दस तन में नरेंद्र मोदी जी کو राजिस्तान की सबकार जवाब दे देंगी राजिस्तान के हर किसान का कर्ज़ब माफ कर के दिखा देंगे और यही बात मैंने पंजाब में बोली पंजाभ में कर्दा माँद किया यही बात करनातक में बोली करनातक में कर्दा माँद किया और और याद रखिये जब हमारी UPiA की सरकार ती 70,000 क्रोर रुपया कर्दा माँद करके हंदושतान के किसानों गुदिया था अब राजिस्तान का किसान अब ये मत सोचिए कि कॉंग्रेस पार्टी आपको कोई तोफ़ा दे रही है या आपको कोई जिफ्ट दे रही है हम आपको नियाए दे रहे है सवाल सिर्फ यह है कि अगर 15 लोगों का कर्जा माफ हो सकता है तो फिर राजिस्तान का राजिस्तान के किसान का कर्जा माफ भी होएगा अगर मोदी जी पंद्रा सबसे अमीर लोगों का कर्जा माफ नहीं होते नहीं करते तो मैं मान लेता कि भाई यह दी के आपने उनका नहीं किया तो किसानों का भी मत करो मगर अगर हिंदुस्तान का प्रदान मंत्री 15 लोगों का साड़े तीन लाग करोर रुप्रे माफ करता है तो फिर किसान का करजा माफ होगा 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 दूसरे बात हर पाशन में मोदी जी कहते थे दो करोर युवाओं को हर साल नरेंद्र मोदी रोजगार दिलवाए थे दो करोर युवाओं को नरेंद्र मोदी जी रोजगार दिलवाए थे मैं आपसे पूछना चाहता हूं यहां पर लागों युवाँ खड़े हैं क्या नरेंद्र मोदी जी ने अपना वाइदा पूरा किया चीफ मिनिस्टर आपकी चीफ मिनिस्टर ने कहा था पंदरा लाग युवाँ को रोजगार दिलवाऊंगे क्या आपकी चीफ मिनिस्टर ने वाइदा पूरा किया पच्चिस हजार स्कूल बंद कर दिये पचास हजार सरकारी पोस्ट रच कर दिये मेडिकल कॉलिज की फीज पंदरा को ना बढ़ा दी पंदरा बार बढ़ा दी चार हजार एसिस्टेंट प्रोफेसर के पोश्ट खाली पड़े हैं और जोद्पुर में जो छोटा भी अपारी है स्मॉल और मीडियूम बिजनसेज हैं जो छोटा दुकानदार है वो उस दिन को अभी तक याद करता है जिसने नरेंद्र मोदीजी टेलिविजन पर आए और हस्ते हुए उन्होंने कहा कि आज रात बारा बज़े के बाद आज रात बारा बज़े के बाद पात सो रुपे का और हजार रुपे का नोट रद हो जाएगा हिंदुस्तान के इंफॉर्मल सेक्टर को खतम कर दिया नरेंद्र मोदीजी ने करोड़ों लोगों को नुक्सान पहुचाया जोदपूर की इंडिस्ट्री को खतम किया और हसने हुए काले धन के खिलाभ लड़ाई है चौराय में मुझे फासी दे देना काले धन के खिलाभ लड़ाई है देश वासियों एक साथ खड़े हो जाओ काले धन के सिर खिलाब लड़ना है देश की पूरी की पूरी चंता बैंक के सामने कड़ी हो गई माता है बेने आप से मैं पूछना चाथा हूँ उस लाइन में आपने हिंदुस्तान के चोरों को देखा उस लाइन में काले धन वाले दिखाई दिये उस लाइन में किसान, मजदूर, युवा, छोटे दुकानदार दिखे और काले धन की कैसे लगाई थी मैं आपको बताता हूँ काले धन वाले